नमस्कार जल्शक मित्रो मैं हूँ पूर्वी पटेल दमन नियूज में आपका स्वागत है समाचारों की शुरुवात करने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर तौक्ते तूफान के बाद पाड़ी तस्दिल में किसानों की खेती में आम तोड़ने की शुरुवात दरमपूर के लाड़क मार गाउं में से गरकानूंदी तरीके से ले जा रहे बायो डिजल बरे हुए टेंकर के साथ दो शक्स को किया गरफतार कोरनम हमारी के कारण मिनी लोकडाउन जैसे माहौल में वापी समेथ समगर देश के वेपार उद्योगों को हुआ बड़ा नुकसान वलसाड से दरमपूर तक जाते रेलवे ओवर ब्रीज काम के कारण एक से बीच जुन तक बंद रहेगा अब समचार विस्तार से धरमपूर के लाकरमार गाउं में से गयर कानूनी तरीके से ले जा रहे बायो डिजल परे हुए टेंकर के साथ दो शक्स को किया गिरफतार वापी की सोजी की टीम ने रूपे 37.22 लग के फुद्यमाल के साथ कबज़ किया धरमपूर विस्तार में सोजी वलसाड वापी कैम के तहत नीजी वाहनों की पेट्रोलिंग करते समय मिली बात्मी के आधार पर पेट्रोलिंग दर्म्यान काकड़कुवा अमबाजी माता मंदिर के पास टेंकर नंबर जी जे बारा एटी आट चार जीरो आट को रोग कर जाता है ऐसी बात की और बताया की सताधरी की परमिट नहीं है जिसकी वजह से पुलीस ने टैंकर और बायो डिजल कोल मेला कर रुपे 37,22,885 का मुद्दा माल और साथ ही दोनों आरोपियों को पकड़ा अब पुलीस इस मामले में आगे जाच कर रही है कोरोना महामारी के कारण मीनी लोगडाउन जैसे माहोल में वापी समेथ समगर देश के पेपर उद्योकों को बड़ा नुक्षान कोरोना के इफेक्ट के कारण पेपर इंडस्ट्रीज में क्राफ्ट पेपर की डिमांड कम होते एक कीलो की किमत में 6-8 रुपे कम हुए कोरोना काल में देश में हुए मिनी लोगडाउन के माहोल में वापी समगर देश में पेपर उद्योक को बड़ा नुक्सान हुआ है अभी मिनी लोगडाउन जैसे माहोल में बाजार खुलने पर नियंतरन किया गया है ऐसे में बाजार में खरिदारी कम हो रही है जिसकी वज़र से paper industries को बड़ा सटका लगा है अभी देश में सिर्फ farmer उद्योग और जीवनजरूरी चीजों की बिक्री ज्यादा मात्रा में हो रही है जिवन ज़रूरी चीजों के सहारे चल रही है वहीं, इलेक्ट्रोनिक और अन्य चीजवस्तूओं का प्रोडक्शन भी अभी ना के बराबर चल रहा है, ऐसे में, क्राफ्ट पेपर की मांग में बहुत बड़ी घट आई है थोड़ी गणी इंडसी चाली ये फार्मा इंडसीज उपर चाली काराण के फार्मा इंडसीज नी डिमांड अती अन्य बाकी तो टेक्स्टाइल चे आईलेक्ट्रोनिक्स चे बाकी जे आपड़े फ्रूट्स पन गणा एक्सपोर्ट थता अता पैकिंग मांटे एमां पन अन्य वर्से फोर मिल्यां टन सेटले लगबग 40 लाख टन अन्य वापी नी बात करिये तो वापी नूँ वार्सिक टन ओवर जे छे तो ये लगबग 10,000 करोड नूँ वापी नूँ टन ओवर चे पेपर इंडसीज नूँ अन्य इनी अंदर जे छे तो एक्सपोर्ट और इ किसान ने बताया आम की फसल उतारने का कारिया शुरू कर रहे हैं जिसमें पाड़ी तस्तिल के पलसाना गाउं उमरसाडी गाउं जैसे सभी गाउं में किसान, केसर, दशेरी, हाफुस जैसी सभी तरह के आम के बॉक्स पेकिंग कर इन्हें आमदाबाद और विदेशों में एक्सपोर्ट कर पलसाना के किसान हर्शत भाई देशाई ने बताया कि इस सल आम के दाम बहुत ही कम मिल रहे है, उपर से आम की फसल को हुई नुक्सान की वज़ह से किसान परिशान है, ऐसे में सरकार द्वारा सर्वे कर किसानों को सहाई की जाया, ऐसी मांग उठ रही है पलसाना का में जया अपने हर्शत भाई देशाई जो केरी ना खेलूत तरीके निशना देवा तियो ने वाडी मा उबर या चे अने आजे केरी ने किटलो माल पकबर आवर से आवियो चे अने किवी पॉलेडी चे वाड तरी आपना हर्शत में जोडे अधियारे भविश्यमा पन आव बाव काई वधू शुद्रिये उनती आव चालो वर्षे क्यारी नो पात्पन अचो हो आचाता खेरूत ने पशन सम्भाव मत दाना थी वर्षे क्यारे अचैन मतन थी और ये ववा पूर्ध तक जाता रेली ओंवर ब्रीच काम के कारण एक से बीस जून तक बंद रहेगा रेलवे फ्राइट कोरिडोर के नए ट्रेक डालने की गोशना करके वलसाट डेपो आने के मार्क को डाइवर्शन दिया गया वलसाट रेलवे विभाग द्वारा कोरिडोर प्रोजेक्ट की तहत ओवरप्रीच के पास दो ट्रेक डालने की कामगीरी के लिए वहिवेटी तंत्रे ने बताया था वलसाट शहर में दक्षिन से आये रेलवे ओवरप्रीच पर डीएफ सी सी आयल के अंदरगत नये दो ट्रेक डालने के लिए धरमपूर जारे रोड पर प्रिकास्ट RCC बॉक्स तेयार करने का कार्य एक जून से 20 जून तक करने की बात वहिवेटी तंत्रे ने बताई जिसमें वलसाट स्ट विभाग धरमपूर वापी आती जाती बसों के लिए डाइवर्जन नकी कर वलसाट डेपो से कुंडी फाटक होकर हाइवे से धरमपूर चोकडी रूट पर संचालित सेवा में एक तरफी 18 किलोमेटर और वलसाट डेपो से गुंदलाव चोकडी ब्रीज से नीचे होकर हाइवे धरमपूर चोकडी रूट पर दोड़ती बस सेवा में एक तरफी 12 किल जाएगा अपने मुऊ एवं नाक को ढग कर छीके और हो सके तो नैपकीन का प्रयोग करे और नैपकीन को एक क्लोज दस्बीन में डिस्पोस करे Avoid people Being holy on the edge of celebration भारी लोगों की पीड से बचे जिससे आप किसी भी प्रकार के संक्रमेंट से बच पाए Disinfect the environment अपने आसपास सफाई रखे स्वच भारत अभियान को याद करे Be aware, don't be afraid जागरुत रहे डरेना कि एक जाए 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 CRI कि इसे दंगाई कि दो भी आज, कि अार्णा प्रब एंगाद, कि आप 88, कि अ С कारणा भाटना है, कि अके तर लिक गॉजग whether it am a당 being the हो कि पनल राट, ब का तर दो फ्रबवा conference*** इस नविक दो कि इसा अКग73, कि अार्णा भाटना है, कि आ अ झाल झाल वाल बाल फॉव तर्यानल स्पयानल तर्ड से अधेश्व उप्तार पार नीग दोद है पूर्टी तेस्टमर में आपिया थिया लोगों को तरफ दीजे बिट बेट मोडे अधिम सैटिसपाइट सून आने वह पिल रहते हैं काड ली थी पुसे यहांदी सर्विस माड़ों यहां अगो पूर पूर के बाद आपका स्वागत वलसार जिल्ला में कक्षा बारवी के चात्रों की कोरोना गाइडलाइन के अनुसार एक जुलाई से परिक्षा ली जाएगी कक्षा दस्वी के चात्रों को मास प्रमोशन के बाद कक्षा ग्यारवी में बिठाने के लिए पाच शाला के संचालों को उल्जन में बारविक अक्षा की बोड की परिक्षा कोरोन संक्रमन के इस हालात में कोविड-19 प्रोटोकॉल के चुस्त पालन के साथ शिक्षन विभाग द्वारा ली जाएगी आने वाली एक जिलाई से परिक्षा में बैटने वाले विद्यार्थी सोशल डिस्टरंसिंग का पालन करे और मास्क पहने और परिक्षा गंद्रो पर भी सेनिटाइजर, थर्मल स्केनिंग के साथ कोरोना के सबी नियमों का पालन किया जाएगा वहीं पाड़े के सोंधलवाडा अश्वमेक विद्यालाई के M.D. हर्षिद भाई पटेल ने बताया कि 10 विक अक्षा के मास्क प्रमोशन के बाद 12 विक अक्षा के विद्यार्थी सोच में थे ऐसे में उनकी परिक्षा ली जाएगी इस बात के चलते अब विद्यार्थी वशिक्षक सब इस तैयारी में जुट गए है गहिकाली जी जाहे राते शिक्षन विभाग द्वारा के पेली जुलाई 2021 से दुरन बार्मानी परिक्षा लिवानी छे आउ सांबर्त आज विद्यार्थी आलंग्यंदर खुब आननी लागणी अनुबवाही छे विद्यार्थी वो कंफ्यूज हता के बही दुरन दस्नियंदर मास प्रमोशन मडियू तो दुरन बार्मा सू परिस्तिती हशे तो विद्यार्थी ने जारे तारिक नी जाहे रात थाई सांबर्वा मड़ी परली जुलाई एले शिक्षको और विद्यार्थी वो पन आ बाबत मा सचेत थया चे अने अवे ए प्रमाने तैयारी पन लगबग शरू करिजी दी हशे आपड़ी शालानी अंदर पन अश्वो में विद्याले नी अंदर पन आ बाबत मा गंबीर नोंद लई औने विद्यार्थी नों भविश सुधरे एवा प्रयतनों साथे अने साव रिजल्ट लावी शके एवा प्रयतनों माटे अत्यार्थीज एमने फरीपाचा रिवीजन क्लास रिक्षानों आविजन थाई रिवीव अचे अने मने लागे छे के वलसाड जिल्लानी अंदर पन समगर स्कूलनी अंदर विद्यार्थीओ माटे पन शिक्षकों खुब सारी मेहनत करी रिया छे अने ए बालकोना सारा भविश्य माटे एवो पन चिन्ती थता अने एमनी चिन्ता पन थुड़े कांशे दूर थाई छे अवेक समय नकी थयो छे एले मेहनत करवाने खुब मजा आउशे अने आपणी पासे जे कोई पन आ ओच्छो समय छे पने सुन्दर समय छे तो विद्यार्थी मित्रों ने खास निविदन छे क्या समय ने साच्वी लेशो अने अत्यार दिन सुदी जे कोई पन मेहनत करी छे एमा थोडिक वधारे मेहनत करी सुन्दर अने तमारों उजवण भविष्च बने तो सिक्षन विभाग खुब सारा निवने करे छे आमे चालू कोर्स मा थी पन सित्य टका जेटलो जो कोर्स परिक्षामा पूछावानों छे अने वदू वदू परिक्षा सेंटरों थशे अने विद्यार्थियों माटे पोताना गर्ती पन जाजा दूर नहीं जवुँ पड़े नजीक माज लगबग सेंटर गोठवा छे एनी टूक समय माज आ जाहरा थशे तो विद्यार्थी मित्रों आ ओछो कोर्स करेलों छे अपना माटे आवर्षी खुब लाबदायक छे बस आपने समय साच्वी औने मेहनत करवानी जरूर छे औने तमी बजा मेहनत करशो औने तमारू भविश्य सारू बने एज प्रभू प्रातना वलसार सिविल अस्पताल में 18 सेवा भावी संगटन के सेवक भईयों ने कोविड बॉन में सेवा दी एक मास में 12,000 फूड दिश, 11,000 एसी, 30,000 पानी की बोटल की सेवा दी वलसार सिविल अस्पताल में अभी कोरोना के केस कम होते हुए नसर आ रहे हैं समझेक संस्ताओं के सहयोग की जरूरत पर कलेक्टर ने अनुरोध भी किया था तब वलसार और पाड़ी के सिवा भावी संस्ता के कारियकर आ गया आये थे संस्ता के सिविल वर्ग 3 के स्टाफ ने इंसेंटिव रूप कुल 45,000 दे कर प्रोजसाहित किया था ओमिया सोशल ट्रोस्ट के कैप्टन अशोक पटेल ने कहा कि दर्दियों और उनके परिवार जुनों के लिए डोनेशन से नास्ते और भोजन की व्यवस्था भी की गई थी जिसमें 12,000 जितनी बोजन की थाली 30,000 मिनरल वाटर बोटल, मास्क, वेंटिलेटर स्टाफ को ज्यादा इंसेंटिव भी दिया गया था उन्हें सेवा किया कारियों में प्रोजसाहित भी किया गया था अनाविल परिवार सेवा मित्रमंडल जैसे सोशल ग्रूप पारडी की मानस सेवा RSS 618 से ज्यादा संस्ता के गो कोरणा ग्रूप के कार्यकर इस सेवा में चुड़े थे तरतो तरल ऑक्सीजन चड़ावी ने चाल दिवस कंटीनुज ऑक्सीजन पर ध्याद राइख हुँ तो बहुत सारस रितना दियाद राइख हुँशा है अने त्रिटमेंट चाल थे पर जिन नॉर्मल का में किटा दिवस्ना थे पाच्मेट दिवस्यन ओन भाई जो दवा ने बद्धी दवा ने इंजेक्शन ने बद्धी फेसलिटी तो बहुत सारस रितना आपने अन्रेड़न टाइट परसंट चाल थे अरे बाए तरस रितना परसंद घ्यावन नी शाप सफाई नी फेसलिटी बड़ावास है हुँशा है ने सारो लागएचे जैवस्ता बद्धी तो तो बहुत भुत धोर्दार थे तो लोक्तर लोकों ने नर्स लोको तो इनो सहकार ब चुप औरेक दूखे थे क्विवंब करे करेए भेचित तक गभाए मैं आरेक होश्पिटल ने अंदर दर दी यो ब्राइ रहा था, और मट्रियल नी पन खासी तकलिफ हाती, इंडर्सेंस के ऑक्सीजन और इंजेक्शनों में बदी, और ये वखते शीविल होस्पिटल नी पन तफोर ही आदा था था, कारके शीविल होस्पिटल में नी केपेसिटी करका ममना पेसंटों दर्बाग दाखल कर पड़े आता, ये उपई ही सकाई, और ये कारने वारम वार सोच्याल मेडिया और मिजे बदे सीविल होस्पिटल नी वातों चालती हाथी, और ये बाबत ने ध्यानमा राखी ने, मने थे उपेचरों होस्पिटल जेए ने परेखर तेमां आस्तरीक्स थिती सूँछे तेम ये लिष्ट बनागू, और ये लिष्ट ना अनु संदर्मा काम करवा में सरुगेगू, ये उखाते तिया गो करोना मा अजाग गिया, और ये विजा उमिया ट्रस्ट ना व्यक्तिव त्रोनेग इस्थी काजरों तताई, और तिया अमेरों कोई बदे बेगामरी ने साथे काम करवा में लगबग अधार्ज एक लिष्ट ना उस्था हो, अमारी साथे जोडाई, और ये विविद यस्तार मां केटलाक फिर्फारों कर्या, ये मां पानी जन्मानी वियरस्था, देल बोडी मेनेजमेंट, केटलाक एक्विपमेंट्स नी मदद, आईशून ए एर लिसनिंग, डेटाने लोजिस्ट्रिक्स नी आमारे टीम अती मेगा विक्रूपने अतु, ए बदाय अमें साथे मडी इने आ फिर्फारों करया, दर्दियों ने तरह थच, पोताना बेर वन्स ये दाकल छे तेना वीचे नी माई ती माई जाए, एक्लिस दिवस्मां गेंथ तक्रिको माथी दर्दी ने पानी बेबेब बटल दी एस्मा बैरी रिटर जेखो पानी जायते भी रिवस्ता करें जग सोती दर्दी जई लिए अबियस्ती और इफला मानों सोके स्टाफिंग नि खमी अथिके त्यां ज़िने दर्दी आपनी जमानी देवस्ता ओनी पाड कुरूँ पारिए, कठवाड़े हमाने 20,000 रुप्रे थे, मैं लग एक महीना काम करिए, तो एमने इंसेंट्री कुरूँ पारिए, वार्ड ने टॉयलेंट बात्रू ने खुच खुच आख थे गए, विजू तिया इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक तो फूदिंग एफेक्ट आए, तो फूदू मेडिकेशन जरू लागे, मीजिक ठेरापी आए, तो फूदू पॉजिटिव वाइब्रेसं थे, उप्तम प्राइए, कोड़ा अड़ा येटला वार्ड रता ने इना परमान मा पुल्सक्सिमेटर सुच आथा थे, दोर्सो गर्दी माई, इसने विवी बदी हमादद, ले नानी मोटी डरेक्ट दरीक विस्तामा ने अनी अंदर अमने बल्सार माँ तुम्या टरस लोगो, कोरोना दो, जलारामसिवा मंदर, मित्र मंदर छे, अनावेल इवा मंदर छे, पाईडी इंडर्स्ट्रेल एस्टे छे, स्मॉल स्केव पिलाडवाला बैंक में बंद हुई चिकित सा रहत, सभासत मृत्यू सहायता योजना, फिर से शुरू करने की सभासदों की माँ, बैंक के सभासदों को दो बर्शों से डिविडेन न देते, सभासदों में आक्रोश सरदार पिलाडवाला बैंक में सभासद वैद कीया राहत योजना और सभासद रूत्यू सहाय योजना के तहट, अरजियो को मंजूर करने के बाद, 67,16,208 की रकम को बात करते, दोनों योजनाओं में मिल रही सहाय को बंद किया गया था, जिसके चलते, Board of Directory की बैठक में, स पिसुई हैमेद भगत ने, बैंक के चेर्मेन को लिखित पत्र दे कर बताया था, कि पंदर डिविजन में से 3% डिविडेंड योजना सभासदों का हक है, जो कि नहीं दिया जा रहा, लेकिन अभी वैद किया राहत सभासद मृत्यू सहाय योजना बंद की है, जिसका सक्त शब्दों में विपक्स डिरेक्टरों द्वारा विरोध किया गया, वापी में रिश्वत लेते पकड़े गए PSI डाफडा, तीन दीन रिमांड बर, PSI डाफडा ने धमकी से लिये गए, माल सावन कबजे किया, और नीजी संपत्ती की भी जाच की जाएगी, वापी में दो शक्सोदवारा मारने की धमकी दी गई थी और साथ ही 20 लाख रुपे की मांग की गई थी, मांग के मताबिक 20 लाख रुपे नहीं दिये जाने पर उन्हें गलत केस में फसा कर, उनके परिवारों को मारने की बात भी की गई थी, जिसके चलते, एजनसी के मालिक ने इस बात क के खिलाफ वापी टाउन पुलिस स्टेशन में 14 अपरिल को फर्याद दर्ज करवाई थी इस फर्याद की जाच कर रहे हैं वापी टाउन पुलिस स्टेशन के सब इंस्पेक्टर पी एल दाफडा ने एफायर दाखिल करने के अवेज रूप 5 लाख रुपे के रिश्वत के त इस दोरान इस इंस्पेक्टर ने अपनी घर की जरूरी सामगरी जैसे की ऐसे फ्रीज वगेरा करके कुल 6,700 रुपे का माल भी फर्यादी की पास से खरिदवाया था और बाद में यह एक लाख रुपे लेते हुए वहरंगे हाथों पकड़ा गया था जिसमें SBI के PIDM वसा की थी जहां आरोपी पहले भी इस तरह लोगों के पैसे हड़क चुका है या नहीं और राइटर के लिए मांगे गए 40,000 रुपे में राइटर भी शामिल है या नहीं इस बात की जांच पुलिस कर रही है और इस तरह प्रस्टाचर कर अन्या कितनी मिलकर खरी दी गई है इ शिकायत दर्च कराने वाले किसान ने वाच रप कर चोरों को जान में फसाया पाड़ी पुलिस स्टेशन में आम की चोरी का गुना दाखिल होने पर पाड़ी पुलीस ने आम की चोरी करती एक गेंग की धर पकड़ की जिली में आम के दाम दिन बदिन बढ़ने पर आम की च सिल के कोटलाव गाओं के किसान अशोग भाई पटेल ने एक अफते से अपनी वाड़ी में पेड़ पर से आम गायब होने के चलते दो-चार दिन पहले इन आमों की चोरी कर रहे एक रिक्षा वाले को पकड़ कर पुलीस में इसके खिलाब फर्याद दर्ज करवाई थी जिसस जिसकी फर्याद पुलीस थाने में दर्ज की गई है वावा जुडाना लिदे भेंकर नुक्सान छे खिलूतने केरी तो पड़ी गया इलोकन आमबापन पड़ी गिया छे सौध दर्ज सो मारा अमबापन पड़ा छे अन्ने किहार पछी आवे आ चोरी नु उपद्रव चोरी नु उपद्रव एक लो बदा वधी गया छे खिडूतने थाकी चाहिला छे खिडूतने वाडी में काम करावे सब करें के वाडी साचेव के चोर ने पकड़े माड़ा छला थवाडि आति चोरी थाइचे सब्सक्राइब कर दोड़ने की शुरुवाद के लड़क मार गाउं में से गरकानूंदी तरीके से ले जा रहा है बायो डिजल बरे हुए टेंकर के साथ दो शक्स को किया गरफतार कोरनम हमारी के कारण मिनी लॉकडाउन जैसे माहौल में वापी समेच समग रदेश के वेपार उध्योगों को हुआ बड़ा नुकसान वलसाड से धरमपूर तक जाते रेलवे और ब्रीच काम के कारण एक से बीच जुन तक बंद रहेगा तो यह थे आज की समाचार नए समाचार के साथ कल फिम नेगे नमस्कार झाल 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 झाल